Japan के पूर्व प्रधानमंत्री Shinzo Abe की गोली लगने से मौत हो गई है। नारा शहर में उन पर एक शख्स ने पीछे से गोली चला दी, जिसके बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया, लेकिन उन्हें बचाया नहीं जा सका। शिंजो आबे पर ये हमला हुआ तब वो एक छोटी जनसभा को संबोधित कर रहे थे। बताया गया है कि गोली लगने के बाद उन्हें दिल का दौरा पड़ा, जिसके चलते उनकी मौत हो गई। शिंजो आबे को गोली लगने के बाद तुरंत अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां करीब चार से पाँच घंटे तक उनका इलाज चला, लेकिन डॉक्टर उन्हें बचा नहीं पाए। उन पर हुए इस हमले की हर तरफ निंदा हो रही है और दुनिया भर के तमाम बड़े नेताओं ने उनके जल्द ठीक होने की कामना भी की थी। बताया जा रहा है कि हमलावर के पीछे से शिंजो आबे को दो गोलियां मारी गई, जिसके बाद आबे जमीन पर गिर गए। वहां मौजूद लोगों ने शिंजो को सीपीआर देने की कोशिश भी की, जिसके बाद उन्हें नाजुक हालत में हेलीकॉप्टर से अस्पताल पहुंचाया गया। हमलावर की पहचान इकतालीस साल के तेत्सुया यमगमी के तौर पर हुई है, जिसे पुलिस ने मौके पर ही गिरफ्तार कर लिया।